तो आज हम VVA Macro Power Programming में सबसे important चीज पढ़ने जा रहे हैं ऐसी चीज जो कि हर VVA code में हमारा इस्तमाल होता है वो है selection How can you select the data with VVA Macro Programming अब इंपोर्टन क्यों है इसके वारे में पहले आपको बताते हैं इकसल में आपके पास अगर कोई data है उसके उपर आप कुछ करना चाहते हैं पीवड करना चाहते हैं फिल्टर लगाना चाहते हैं चार्ट लगाना चाहते हैं, कॉपी करना चाहते हैं पेश करना चाहते हैं Anything need to selection समझे एक फिक्स डेटा को स्लेक्ट करके कर लेंगे तो थी कत्विया लेकिन आप भी प्रगामिक मनाते है डाइनमिक के लिए ताकि आपका जो एक्सल है इन फूचल में अगर डेटा चेंज तो फांगुला वी वी आटमाटिक डेटा इंक्रीज कर ले डेटा अगर कम हुआ तो डि यही स्लेक्शन में था और हम आपको आज की इस क्लास में कराने जा रहे हैं तो सबसे पर जानते हैं डेटा को हम स्लेक्ट कैसे करेंगा ठीक है तो यहां पर मैं सब्जेक्ट देता हूं और यहां पर हम देते हैं एक सेल को स्लेक्ट कर लेता है या फिर सेल्ज 1.1.0 करते हैं एक बीवन इस स्टाइल में चलता है लेकिन एरिया सेल्ट करना हो कि एवन से लेकि जी थाटीन तो उसके लिखने का दो तरीके हैं पहला है कि आप लिखोंगे रेंज A1 A1 से लेके G13 जो Excel का mode होता है उस mode या दूसरा VVA का method होता है A1 is the starting position and G13 is the ending position अज़े एक क्या करता है एक करता है कि यहां भी click किया और shift के साथ इसने लिखा में click कर देटा स्लेक्ट हो गया लिए रहे हम लोग जो है जब तर इसी BVM में इसी method का इस्तमाल करते है जब dynamic selection की बात होती जब इसी बात होती है इतना ही रहेगा हमेशा तो हम इस method इसका यूज़ करते हैं जब लेकिन dynamic होता है तो इस method का यूज़ करते हैं क्योंकि इसमें हमारे पास दो अलग अलग पार्ट मिलते हैं जिससे हम डाइनमिक कर सके आप कैसे करेंगे अगली कुछ मिनट में आपके साथ मैं डिसकर्स करूंगा जैसे कि हमारे पास एक डेटा है डेटा है मान देजे कि रेंज कुछे कंच्ट्रोल एकर करके स्ट्रेक्ट करना है तो एक दॉन करेंट ड्रॉन रखेंगे कंच्रोल एकरेंगे और पूरा डेटा स्लंप हो जाएगा और है कि यह सब्सक्राइब करते हैं हमारा पूरा डेटा स्लेक्ट हो लेकिन मुझे पूरी सीट्स लेक्ट कर लिया है तो पूरी सीट्स लेक्ट करने में करेंगे है हम लिखेंगे सेल्स डॉट सेलेक्ट जास्ट को स्लेक्ट कर लेगा अगला कर दो जहां करसर उससे नीचे दलाना है या राइट ले जाना है डाउन में अपने करसर तो मूव करते हैं ना बलोग कंट्रोल पर इंचे सर इंकल हमने बताया था उसके लिए होता है हमारे पास रेंज जहां से करसर स्टार्ट है वहां दे दीजिए डॉट एंड एक्सलेस डाउन पर जाता हम यहां पर एक्सलेस डाउन डॉट जहां करसर वहां से डाउन आ जाता है और इसी में अगर मान लिजिए कि हमने डाउन के जगह पर लेफ राइट कर दिया अप कर दिया तो उसकी इसाब से अपने आपको बर्ग करता है अगले तो यहां पर आपको दिख जाएगा कि क्या क्या है अगि यहां से नीचे जहां पर कर सकते हैं बस्ति नीचे आगे बीच्छे कहीं जाना है मुझे माल लिजे कि मैंने आप लिखा कि range P1 dot and plus down मुझे xless down मतलब कि यहाँ पर आ जाएगा मुझे माल लिजे इससे एक रो नीचे लागा तो मैं यहाँ पर लगाऊंगा offset 1 row comma 0 dot और 0 एक रो नीचे और एक कॉलम आगे लाना है तो यहाँ पर हो जाएगा हमारा one मुझे एक रो नीचे नहीं एक रो ऊपर एक रो एक कॉलम पीछे करना है तो यहाँ पर आपकि माइनस हो जाएगा ठीक है तो आप सेकर में तार समझना आ गया एक छोटी से दिक्कत और होती है जैसे कि दाउन के यूज करते है और मैं यहाँ पर ब्लैंक कर लिया तो अब मेरा जो एक एक्सलेस एंड बला मिंत्वर्ड है वो क्या करेगा कि कर्सर को यहीं पर आके रोब देगा तो सबसे लास्ट में जाता है ना क्योंकि सबसे लास्ट का Siri है तो उस case में क्या करेंगे तो उस case में हम लोग क्या करते हैं एक तरीका अबनाता है कि हम ये पैसर हजार पिछले जाएं और यहां से उपर के तरफ जाएं अब पैसर हजार जोड़ी नहीं है लेकिन हम ले लेते हैं ऐसे ही क्योंकि अब तरीका पिछल जाएं इसलिए मेरी हैविट है हम ये पैसर हजार या जो भी पैसर हजार रो है वो ले लेते हैं और यहां पर हम करते हैं एकसलेस अप डॉट स्लेक या आपसेट लगाना है तो आपसेट लगा सकते हैं इससे बेनिफिट क्या होता है कि नीचे से लाश में जाता है उससे ऊपर कितना ब्लैंक है उससे कोई मतलब नहीं है राइचर इसमें आगे बढ़ते हैं हमने आपको बताया कि हमें पूरा डेटा स्लेक्ट करना होता है तो हम कंट्रोल एक करते हैं करते हैं तो कंट्रोल एक की दिक्कत क्या होगी है कि अगर यहां पर हमने फाल्तू में डिटा रख दिया वह भी सेलेक्ट कर लेता है वह भी सेलेक्ट हो जाएगा मैं चाहते हुआ कि कंट्रोल सिप्ट के साथ राइट में जाए एंड डाउन में जाए इस तरह से तो अब मैं यहां पर क्या करता हूँ कि इस कोड को और इस कोड को आपस में मर्ज करता हूँ कैसे देखे हमने बुला कि range हमारा a1 से start है यह मुझे पता है फिर हमने बुला कि excel a1 से dot and add select to left dot select यहां पर दो चीट चाहिए starting position और ending position starting position पता है हमारा a1 और ending position के लिए हमने यहां पर बुला कि भाई a1 से end में left की तरफ जहां पर करसर रुकेगा हमारा end होगा left या right left हो और राइट हो बच्छा end इसको पूरे स्लेक्शन हो जाएंगे तो तरफ जाएगा और फिर डाउन भी लाना पड़ेगा सर तभी तुद पूरा select होगा तो राइट करते ही क्या होगा इसको पूरे स्लेक्शन हो जाएगी उसके बच्छा इसके बाद स्टार्टिंग पूरे स्लेक्शन से चलो अब इसके बाद स्टार्टिंग क्या है है लेकिन इसमें दिक्कत है कि मारे इसने यह हं ब्लेंक का और इसका यहां यह लइंगे और तो शिय के लिए करेंगे यहां करेंंगे अ ही ब्लैंक वर्यृवकर लेंगे इक मोद्ट यएन आदर एक तके 5 में लेंगे जिसमें ब्लैंक होने की चांसे नहीं है कि यूनीक होता है माले तो फिलो नहीं चाहिए इस कॉलम में मुझे पता है कि ब्लैंक नहीं होगा उस कॉलम को उसका रो नंबर उठाएगा और इस आर की उपर रख देगा आर क्या है एक ऐसे ही जैसे कि और जहीं हम आप मैथमैटक्स में x,y,z,ab,c,d ले रहते हैं तो आर के जगा हम कुछ भी ले सकते हैं सार है कुछ भी एडिटिग और c is equal to range x, xfd1 dot and dot and और इसमें Excel to left dot column तो यहां से राइट एरो लेफ्ट में जाएगा उसका पॉलन तो मुझे लास्ट कॉलन और लास्ट रो पता है अब डेटा एकार स्लेक्ट करेंगे देखिए यहां लिखेंगे कि रेंज लेकिन दूसरा मेरा जो है ओर नमबर में है हमारो भी में सब्सक्राइब आपके पास दोनों नमबर में हो तो क्या यूज करते हैं ऐसे शैल तो सैल्स हम ने बोला और और कॉमा सी इदा लाइब सेलेक्ट है कि यह आपके सामने और कॉमा सी दॉट कॉलम बड़ काउंट यहां पर आपके सामने दिख गया है कि इसमें नेक्स्ट ऑफ्सन आता है इची जाने किएगा हमने आप माली जी कोई भी इसमें कोरम लगाते हैं तो हमने यहां पर लिखा कि रींज वान दॉट सेलेक्ट यह सिद्ध करेंगा एक्टिव सी जो होगा उसकी एवन पर लिखी जाएगा लेकिन मुझे का एवन जाई है क्योंकि दो एक्शन हो जाता है तो आपका एक्शन बोलता है कि एक कोड के साथ एक ही एक्शन लिखो एक्शन होगा एक लाइन में एक्शन इसको दो लाइन करना पड़ेगा है जाएङ है कि सीट शीत ही डोल को पहले अक्तिवेट करेंगा फिर यहां पर ऌट दो कि अग्राइब में चैने ठीक्रें एक यह सब्सक्राइब करने जोड़े है इस एक्रविए था पास था प्सक्राइब इवेंट है तो पास पे वैलू अपलोड हो सकती है एक्षन नहीं तो सलेक्ट करना, कॉपी करना इस एक्षन है ठीक है तो अगर आपको ऐसी किसी और बुक में चाहिए तो यहाँ पर आपको उस वर्क बुक को भी एक्टिवेट करना पड़ेगा कि बुक यहाँ पर बुक वान नोट एक्षेलेस एक्षेलेस जो भी है डॉट सलेक्ट या एक्षेलेक्ट इस पर एक्टिवेट होगा ठीक है कुले रहे? यह सर्ड आपको सर्ण नभी उसें जी जी बिल्कुल सर्ड तो किसी रेंज पर करसर रखना है, करसर रखने के लिए सेलेक्शन करना पड़ेगा उसके यहाँ रिखिएगा यह कोड को हमने बताया आपको इस सब कोड के आगे आपको अगर अनूदर शीट है तो अनूदर शीट सेलेक्ट को और इसकी सेलेक्ट का यूज करना पड़ेगा ठीक है बढ़ना क्या होगा अगर ऐसा नहीं करेंगी तो सेम जो एक्टिव शीट होगी एक्टिव फाइल के एक्टिव शीट होगी उसी में इसका यूज कर लेगा आपको बना के बताया था कि यह सब्सक्राइब किया आपको वेजा भी था सब्सक्राइब जी आपने ट्राइब किया जी ट्राइब किया मैंने आपको वेजा भी था सब्सक्राइब कि इसका यूज बहुत होता है सब्सक्राइब इसमें आपने देखा कि आपने बनाया और डेटा यहां पर चला अब इसके फुरी सी एड़िट करनी है अनिल्यादर जी जी सब्सक्राइब करना है कि इसमें दो चीजी ती चीजी तीन कॉलन आपको खुछ से एड़िट करने है डेटा में पहला एक यूनिक आईडी होना इसकी इंटरी यूजर नहीं करेगा यूजर जब बटल पर क्लिक करेगा उस समय क्या डेट और टाइम हो रहा है अच्छा वो सिस्टम का सिस्टम के इंफमेशन से आएगा यहां यहां पे डाल देगा और एक यूनिक आईडी खुद बखुद हाट इंटरी पे जन्नेट करेगा इसके लिए फिर अलाग सब कोडन लिखना पड़ेगा ना चाहां लिखना पड़ेगा इंटरी तो अमलब टुडए मतब वो आइटिंग या जो एक्सल में यूज करते में भी उससे आएगा कुछ ना कुछ देरें डाइंग आओ आप आप रिसार्च करें जिएगा अभी तो पता है आप यह कमेंट हम यूज करते हैं कि दूसरा है बस आपको दोनों सीट को अलग अभी क्या है कि दोनों सीट एक ही फाइल में इन दिनों कर दो लेना है और अलग फाइल की डेटा अलग फाइल को होगा है कि एसमें बतार अथा हुआ है कि बस यह और यह सर्णborईग वाना डेटा डालना से पर सब्सक्राइब ठीए उनुटन इसको एक अलग फाइल पे डखेंगी तूकि दा दाइप से होगा है और जैसे हाइत उसको वो सब्सक्राइब करें वो फाइल को डेता वाले फाइल को उपिन करेगा जिस इस कॉरिक पेडेता डालेगा और सेब करके फाइल को ग्लोज कर देगा यूजरोगों पता नहीं चलेगा डेटा गया कहा בןनेटा कि वह बता जिसमें डेट वाले कैसा आएगा सरश कि देट का फॉर्मूला लगेगा जी जहां पे आपने अब नो कमेंट दुरुआ दिया यहां आपने रेंज वैलों के रखा है इसके उपर डेट का फॉर्मूला आजाएगा नाव का फॉर्मूला आजाएगा अच्छा अच्छा है ठीक है नाव अपना डेट टाइंड देता है डेट फॉर्मूला आपका डेट देदेगा अब बाकि के लिए भुगल वबाबा हैं आपको सब्सक्राइब करते हैं दें निकालते हैं अगर आपसे नहीं होगा तो हम कर बताएंगे आपको थी कैसरी थीक है नहीं तो पर्सें ठीक जरी है यागी है ओके बाइ ठीक जरी